Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास एट्थ हिंदी का चैप्टर नाइन कबीर की साखियाँ के हम लोग क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें देख लेते हैं शब्द अर्थ। तो ज्ञान, ज्ञान का मतलब होता है जानकारी। जैसे कि आपको कोई इन्फॉर्मेशन है, कहते हैं ना कि अपना ज्ञान बढ़ाओ। ज्ञान बढ़ाओ का क्या मतलब है? आपकी जो नॉलेज है, आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है उसको बढ़ाओ। म्यान, म्यान होता है तलवार रखने का कोष, मतलब तलवार जो है जिसमें रखी जाती है, आप तलवार का बैग कह दीजिए, म्यान होता है। गारी का मतलब गालियाँ। कर का मतलब होता है हाथ। कर का एक और मतलब भी होता है टैक्स, मगर इसमें जो चैप्टर है इसमें कर का मतलब हाथ होता है। दहूँ, दहूँ का मतलब दस। दिसी का मतलब होता है दिशाएं। सुमिरन का मतलब होता है स्मरण या फिर याद करना। दुहेली का मतलब दुख। बैरी जो होता है वो होता है दुश्मन, एनिमी। आपा होता है अहम, मतलब आपका जो घमंड होता है या जो अपने बारे में सोचते हैं वो। नेक्स्ट है बहुविकल्पीय प्रश्न जो है, कबीर के दोहों को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए कबीर के दोहों को साखियों के नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा साखी। कबीर किसकी निंदा ना करने की सीख देते हैं? निंदा होता है कबीर किसकी बुराई करने की सीख, मतलब कि बुराई नहीं करनी चाहिए, किसकी नहीं करनी चाहिए? तो जो कमज़ोर मनुष्य हैं, जो वीक हैं, उनकी बुराई हमें नहीं करनी चाहिए। वैसे तो किस किसी की भी नहीं करनी चाहिए ना। नेक्स्ट है कवि किसका मोल करने की बात कह रहा है? तो कवि तलवार का मोल, मोल, मोल मतलब कीमत लगाने की बात कह रहा है। नेक्स्ट है कवि साधु से क्या पूछने की बात कर रहा है? साधु से ज्ञान पूछने की बात करते हैं। तो एक है इनका दोहा कि जाति ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान। मतलब जाति ना पूछिए, जाति जो हमारे हिंदू धर्म में बंटवारा किया गया है अलग अलग जातियों का, तो कहते हैं कि भाई साधु, साधु का मतलब होता है जो ज्ञानवान पर्सन होता है, जिसको बहुत ही नॉलेज होती है, तो उससे आप मतलब उसकी जाति ना पूछो, आप उसका ज्ञान पूछो। फिर नेक्स्ट है अति लघु प्रश्न, आपके विचार से जाति महत्वपूर्ण है या ज्ञान की बात लिखिए। तो आपके हिसाब से जाति, धर्म ये ज़्यादा ज़रूरी है या फिर ज्ञान, नॉलेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा हमारे विचार से ज्ञान की बातें अधिक महत्वपूर्ण व ज़रूरी हैं, क्योंकि मनुष्य का भला ज्ञानपूर्ण बातों से होता है, जाति संबंधी बातों से नहीं। तो भाई ऑब्वियस सी बात है कि ज्ञान की बातें, नॉलेज की बातें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, क्योंकि इंसान का जो भला है ना वो ज्ञान की बातों से ही हो सकता है, ना कि जाति से। आप पढ़ेंगे तो आपका भला होगा, कास्ट पूछते रहेंगे किसी से तो थोड़ी ना भला होने वाला है उससे।
नेक्स्ट है, अपशब्द का जवाब अपशब्द से क्यों नहीं देना चाहिए? अपशब्द का मतलब होता है बुरे शब्द, मतलब आप अगर किसी के लिए ख़राब भाषा का या बात का यूज़ कर रहे हैं तो वो अपशब्द होते हैं। तो अपशब्द का अगर कोई आपको कुछ गलत बोले तो आपको उसको रिप्लाई में गलत क्यों नहीं बोलना चाहिए, इसका आंसर बताना है। तो अपशब्द का जवाब अपशब्द से इसलिए नहीं देना चाहिए क्योंकि इससे अपशब्द एक से बढ़कर अनेक हो जाते हैं, इसलिए हमें अपशब्द सुनकर भी शांत रहना चाहिए, हमें अपनी सहनशीलता बनाए रखनी चाहिए। तो देखिए क्या होता है कि अगर आपकी किसी से लड़ाई हुई, उसने आपको उल्टा बोला, आपने भी उसे उल्टा बोला, फिर वो रिवर्स में दोबारा से आपको कुछ बोलेगा और लड़ाई बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इससे अच्छा ये है कि अगर कोई आपको गलत बोले तो आप उसको इग्नोर करें और उसके गलत कामों पे आप ध्यान ही ना दें। एक तो क्या होगा कि आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा और आप अच्छे कामों पे ध्यान देंगे और आपके मन में बुरी बातें भी नहीं आएंगी किसी के लिए। नेक्स्ट है, आपा को डारी देना का क्या तात्पर्य है? आपा को डारी का क्या मतलब है? तो आपा को डारी देना का तात्पर्य है कि हमें अपना घमंड त्याग देना चाहिए, हमें जो अपनी बुरी आदतें हैं वो छोड़ देनी चाहिए। नेक्स्ट है लघु और दीर्घ प्रश्न। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा इसमें, तलवार का महत्व होता है म्यान का नहीं, उक्त उदाहरण से कबीर क्या कहना चाहते हैं स्पष्ट कीजिए। कि जो तलवार है, म्यान होता है तलवार रखने की जगह, तो म्यान का तो कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता है मगर तलवार की बहुत इंपॉर्टेंस होती है, तो ऐसा क्यों है? तो देखिए इसका आंसर है, तलवार का महत्व होता है म्यान का नहीं से कबीर यह कहना चाहते हैं कि असली चीज़ क्या की कद्र की जानी चाहिए। देखिए कद्र ऐसे लिखते हैं, कद्र, असली चीज़ की कद्र की जानी चाहिए, दिखावटी वस्तु का कोई महत्व नहीं। ईश्वर का भी वास्तविक ज्ञान ज़रूरी है। ढोंग और आडंबर तो म्यान के समान निरर्थक है। असली ब्रह्म को पहचानो और उसी को स्वीकारो। तो मतलब कुछ लोग बहुत ज़्यादा ड्रामे करते हैं कि हमारे पास तो ये है वो है और असलियत में कुछ नहीं होता। तो तलवार मतलब जो एक्चुअल में सच्ची नॉलेज है, सच्चा ज्ञान है, वो ज़रूरी होता है, ना कि दिखावट। तो यही है कि अगर ईश्वर को आपको जानना है तो ईश्वर को जानने के लिए ज्ञान की ज़रूरत होती है। ढोंग या आडंबर मतलब नाटक करना वो सब बेकार है। जैसे कि म्यान का कोई अर्थ नहीं होता, तलवार को जहाँ रखा जाता है उसका कोई महत्व नहीं है, तलवार कितनी पैनी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है, इम्पॉर्टेंट होता है। और असली ब्रह्म को पहचानो मतलब भगवान को पहचानो और उसको स्वीकार करो, ये नहीं कि ढोंग रचाते रहो। ढोंगी पंडितों की मेनली बात की गई है यहाँ पे। नेक्स्ट आता है इसमें पाठ की तीसरी साखी जिसकी एक पंक्ति है, मानवा तो देहूं दिसी फिरऊं यह तो सुमिरन नाही, के द्वारा कबीर क्या कहना चाहते हैं?
तो इसका आंसर हो जाएगा, इस साखी के द्वारा कबीर केवल माला फेर कर ईश्वर की उपासना करने को ढोंग बताते हैं। माला फेरना और मुंह में राम राम जाप करना व्यर्थ है। ईश्वर उपासना के लिए मन की एकाग्रता आवश्यक है, इसके बिना स्मरण नहीं किया जा सकता। तो देखिए जो तीसरी साखी है इसमें कबीर कहते हैं कि जो माला से जाप करते हैं वो बेकार है। अगर आप मन से ईश्वर को नहीं पूज रहे हैं, सिर्फ माला फेरे जा रहे हैं, तो कोई मतलब नहीं। आप एग्जाम्पल के लिए सोच सकते हैं कि आप किताब लेकर के बैठे हुए हैं, मगर आप उसमें से पढ़ कुछ भी नहीं रहे हैं, तो आपके दिमाग में कुछ नहीं घुसेगा। आप लेके बैठे हैं, दिमाग पता नहीं कहाँ है, देख पता नहीं कहाँ रहे हैं, मगर आप कंसंट्रेशन से, बिल्कुल ध्यान से अगर आप दस मिनट भी पढ़ाई करेंगे ना और एक घंटे तक किताब लेके बैठे रहेंगे तो वो दस मिनट ज़्यादा अच्छे होंगे। तो यही है कि भगवान को एकाग्रता से सोचो, उनके बारे में, उनमें मन लगाओ, ये नहीं कि माला फेरते रहो। नेक्स्ट है, कबीर घास की निंदा करने से क्यों मना करते हैं? पढ़े हुए दोहे के अनुसार स्पष्ट कीजिए। कबीर अपने दोहे में उस घास तक की निंदा करने से मना करते हैं जो हमारे पैरों के तले होती है। तो कबीर घास की निंदा करने से मना करते हैं। कबीर के दोहे में घास का विशेष अर्थ है। यहाँ घास दबे कुचले व्यक्तियों का प्रतीक है। इन लोगों को तुच्छ मानकर निंदा की जाती है, जबकि ऐसा करना सर्वथा अनुचित है। कबीर के दोहे का संदेश यही है कि किसी की निंदा मत करो, विशेषकर छोटे लोगों की। व्यक्ति या प्राणी चाहे वह जितना भी छोटा हो तो उसे तुच्छ समझकर उसकी निंदा नहीं करनी चाहिए। तो इसमें यही है कि जैसे कुछ लोग कहते हैं कि छोटा सा कीड़ा है क्या हो जाएगा, एक एग्जाम्पल दिया जाता है कि एक कंकड़, छोटा सा कंकड़ अगर आपके पैरों में आता है तो आप उसकी कहते हैं हाँ ये किस इम्पोर्टेंस का है, और वही छोटा सा कंकड़ अगर आपकी आँख में चला जाए तो वो आपकी आँख को ख़राब भी कर सकता है। तो किसी को छोटा समझकर या समझकर कि इसकी तो कोई वैल्यू नहीं है, उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, उसकी बुराई नहीं करनी चाहिए। हर किसी की अपनी एक अलग इम्पोर्टेंस और ज़रूरत होती है। नेक्स्ट है, मनुष्य के व्यवहार में ही दूसरों को विरोधी बना लेना लेने वाले दोष होते हैं। तो इसका क्या मतलब है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, मनुष्य के व्यवहार में ही दूसरों को विरोधी बना लेने वाले दोष हैं। यह भावार्थ निम्नलिखित दोहे से व्यक्त होता है। तो किस दोहे से हमें ये पता लगता है कि हमारे ही व्यवहार में हमारी ही आदतें ऐसी होती हैं कि हम किसी को अपना दुश्मन बना बैठते हैं। तो इसका देखिए ये वाला दोहा है, जग में बैरी कोई नहीं जो मन शीतल होए, यह आपा को डारी दे दया करे सब कोई। तो ये है कि दुनिया में कोई बैरी नहीं होता, दुनिया में हमारा कोई दुश्मन नहीं होता। अगर हम किसी के साथ बुरा व्यवहार करते हैं तो ही वो हमारा दुश्मन बनता है, या किसी के साथ हम बुरा करते हैं। तो देखिए यही होता है कि जग में बैरी कोई नहीं, दुनिया में कोई दुश्मन नहीं होता, जो मन शीतल हो। अगर आपका मन साफ है, मन शीतल है, मतलब शीतल है, अच्छा मन है, तो कोई भी आपका दुश्मन नहीं होगा। या आपा को डारी दे दया करे सब कोई। तो अगर आप सब पे अच्छे से व्यवहार करेंगे सबके साथ, या सब आप किसी के लिए बुरी भावना नहीं रखेंगे तो कोई भी आपका दुश्मन इस दुनिया में होगा ही नहीं। तो ये हमारा चैप्टर था कबीर की साखियाँ, इसके क्वेश्चन आंसर्स थे। आपको कैसा लगा वीडियो बता सकते हैं। अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। और जो आप चाहते हैं अगर कुछ कि मैं वीडियो बनाऊँ तो वो भी आप बता सकते हैं। Thank you.